आप देखिए ये जो 24 प्राइस सीरीज हमने प्लॉट किया, इसको अगर मैं लाइन चार्ट में प्लॉट करूं तो वो इस तरह से दिखेगा, और सेम चार्ट हमने पॉइंट एंड फिगर चार्ट में किया तो इस तरह से दिख रहा है। अब आप देखिए ये इस तरह से जब दिख रहा है, ये क्या है, ये अप ट्रेंड है, ये डाउन ट्रेंड है और ये वापस अप ट्रेंड है, है ना। यही ट्रेंड यहां पे भी सेम वे दिख रहा है, ये अप ट्रेंड है, ये डाउन ट्रेंड है और ये अप ट्रेंड है। फिर वहां पे हमने ये करेक्शन जो है इसको रिमूव किया उस डेटा से और एक स्ट्रेट कॉलम ऑफ एक्स आया, बिकॉज ये जो करेक्शन है ये तीन बॉक्स से कम का है। सेम वे इस डाउन ट्रेंड में जब ये करेक्शन है, जब छोटा सा प्राइस ऊपर गया, वो भी हमने रिमूव किया।